अगर आपने लाइव एक्शन मूवी देख रखी है Pacific Rim वाली तो आपको ये Animated Series सही से समझ आ जाएगी। अगर नहीं देख रखी तो कोई बात नहीं यार, आसानी से समझ आ सकती है, उसमें कोई बड़ी चीज़ नहीं है। और वैसे भी ये वीडियो देखने के बाद आपको जब ये सीरीज़ देखने बैठोगे तब भी कोई मेरे हिसाब से कोई प्रॉब्लम तो नहीं होनी चाहिए। आज के इस वीडियो में मैं बात करूंगा Pacific Rim the Black animated series के बारे में, जिसको Netflix पर रिलीज़ किया गया है। टोटल इसके अंदर सात एपिसोड है, फर्स्ट सीजन ही आया अभी तक, और हर एपिसोड तकरीबन बीस से बाईस मिनट का है। अब आप मल्टीप्लाई कर लेना सात गुना में बाईस, तो आपको पता चल जाएगा कि पूरी सीरीज कितने टाइम में खत्म हो जाती है। और अब कहानी के बारे में चर्चा कर लेते हैं, और कहानी के बारे में चर्चा करने के बाद फिर हम कंपेयर करेंगे लाइव एक्शन मूवी और Animated Series को। कंपेयर करना जरूरी है ना। अब होता क्या है कि दुनिया के अंदर बड़े बड़े टाइटन आ जाते हैं, टाइटन या कहूँ मॉन्स्टर आ जाते हैं, बड़े बड़े जानवर आ जाते हैं, डायनासोर टाइप के होते हैं, उनके पास कुछ अजीब से तरीके के होते हैं, ये ज़मीन से निकलते हैं। तो ये जब आ जाते हैं तो इंसानों की आबादी खत्म होने की कगार पे पहुंच जाती है। अब देखो, इंसान ऐसा है कि वो अपनी अपने आप को जब खत्म होते हुए देखता है तो वो कोई ना कोई तरीका निकाल लेता है इन जानवरों से लड़ने के लिए, अपने आप को बचाने के लिए। तो इसने भी एक तरीका निकाला तरीका निकाला कि इसने बड़े बड़े रोबोट जो है वो बनाने शुरू कर दिए, उनका नाम Jaeger रखा गया। खैर मैंने आप लोगों को अभी तक बताया नहीं कि ये जो मॉन्स्टर आए इनको कहा गया Kaiju, Kaiju या फिर मॉन्स्टर या टाइटन, जो भी आपको अच्छा लगे वो आप कह सकते हो। और जब इंसान ने जब ये बड़े बड़े रोबोट बनाए, वो जो Jaeger थे, इन Jaeger को चलाने के लिए दो पायलट की जरूरत होती। अब दो पायलट वाला ये जो कॉन्सेप्ट है मुझे अच्छा भी लगा और अजीब भी लगा। अब अच्छा इसलिए लगा क्योंकि इसके अंदर जो कॉन्सेप्ट इन्होंने दिखाया है कि दोनों पायलट का एक दूसरे से कोऑर्डिनेट करना बहुत जरूरी है, उनको एक दूसरे को अपने मन से जोड़ना बहुत जरूरी है। अब कोई भी ऐसा नहीं है कि एक पायलट Jaeger चला रहा है, दूसरा पायलट उसके साथ जुड़ नहीं रहा तो वो चला नहीं पाएगा। तो ये वाली चीज़ मुझे अच्छी लगी। खराब इस चीज़ के अंदर मुझे इसलिए लगा कि यार एक बंदा भी तो चला सकता था, इसको थोड़ा और इंटरेस्टिंग कर सकते थे। खैर ये वाली चीज़ भी तो इंटरेस्टिंग थी। खैर छोड़ो छोड़ो छोड़ो। तो भैया कहानी बस इतनी सी है कि Kaiju आ चुके हैं और Jaeger जो है वो इनसे लड़ने के लिए इंसानों ने बना लिए हैं। अब दोनों जो है वो लड़ रहे हैं, इंसान की प्रजाति खत्म होने की कगार पर पहुंच चुके हैं। और इस बीच मतलब यहाँ पर जो दिखाएंगे तो वो खत्म होने की कगार पर ही है। और इसके बीच में क्या है कि दो जो बच्चे हैं, बच्चे तो क्या कहूँ बड़े हो चुके हैं, वो अपने माँ बाप को ढूंढने के लिए एक Jaeger की मदद से निकल पड़ते हैं कि अब वो अपने माँ बाप को ढूंढेंगे, क्योंकि पाँच साल पहले उनके माँ बाप उनको छोड़कर छोड़कर नहीं, वो Jaeger फाइटर हुआ है हुआ करते थे या हैं, अभी मुझे नहीं पता, क्योंकि कोई भी पता उनके बारे में इस सीरीज़ के अंदर तो या फिर इस फर्स्ट सीजन के अंदर तो कुछ नहीं बताया। आने वाले शायद सेकंड सीजन में उसके बारे में बता दें, तो मैं ऐसा नहीं कह सकता कि वो मर गए या जिंदा है। खैर मैं स्पॉइलर तो नहीं दे रहा हूँ ना। और जब ये निकलते हैं अपने माँ बाप को ढूंढने तो इनके सामने बहुत सारी प्रॉब्लम आती हैं, कुछ नए नए लोगों से मिलते हैं। अब वो सब चीज़ें आपको इस सीरीज़ में देखने को मिल जाएगी। खैर यही सब चीज़ें थी मैं जो बता सकता था, क्योंकि इसके बाद अगर मैंने आप लोगों को कुछ भी बताया तो वो स्पॉइलर चला जाएगा। बहुत सारी चीज़ें हैं वो मैंने नहीं बताई है, क्योंकि वो मेन जान है इस सीरीज़ की। बहुत बढ़िया सीरीज़ है, इसके अंदर इमोशनली भी मुझे लगा कि हाँ इन्होंने कनेक्ट करने की कोशिश की है। अब मैं कंपेयर करूँ Pacific Rim live action movie को और एनिमेटेड मूवी को, तो मुझे एनिमेटेड मूवी काफ़ी ज़्यादा पसंद आई। रीज़न ये है कि यार देखो, जितने भी मेरे मैंने जितनी एनिमेटेड मूवी, एनिमेटेड क्या, जितनी भी मॉन्स्टर या फिर ये बड़े बड़े जो डायनासोर या फिर टाइटन वाली मूवीज़ या सीरीज़ मैंने देखी, मुझे पसंद इसलिए नहीं आती थी क्योंकि उसमें कहानी लैग मारती थी, मतलब उतनी अच्छे से कनेक्ट नहीं कर पाती थी, करेक्टर डेवलपमेंट इतना अच्छे से नहीं हो पाता था। बस उसके अंदर ज़्यादातर बस फाइट फाइट दिखाई, सामने वाले को मार दिया, इधर मार दिया, तो वो इतना अच्छा मुझे नहीं लगता था। ये Pacific Rim live action movie में ऐसा देखने को मिलता है, लेकिन इस एनिमेटेड मूवी में ऐसा कुछ नहीं है। इसमें हमें अच्छे से कहानी डेवलप हुई हुई मिलती है। मैंने जब इसका फर्स्ट ट्रेलर देखा था तो मेरा सच में कोई भी इरादा नहीं था कि मैं इस एनिमेटेड सीरीज को देखूं। रीज़न रीज़न ये कि यार क्योंकि मेरा मन नहीं था। अब जब मैंने इसको देखना शुरू किया, जैसे अपने आप को समझाया यार कोई बात नहीं, एक बार जरा देख लेते हैं क्या फिर इसमें कुछ नया है, तो मैं इसको देखने बैठा। तो फिर इसके दो एपिसोड देखने के बाद मैं इससे कनेक्ट हुआ। कनेक्ट होने के बाद जैसे ये सीरीज चली है और जैसे मैं इसको देखा, भाई साहब सच कहूँ यार कुछ एक एपिसोड तो ऐसे थे कि वो कब शुरू हुए कब खत्म हुए इसका पता भी नहीं चला। लास्ट का एक या दो एपिसोड जो ऐसे थे कि यार वो थोड़ा ऐसा फील हुआ कि उनको खींचा जा रहा है, वो उनको ज़रूरत नहीं थी, कम कर सकते थे, मतलब कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी आ सकती थी। और जैसे कि मैंने कहा इसका अभी तक फर्स्ट सीजन ही आया है और इसका फर्स्ट सीजन एक ऐसे मोड़ पर खत्म होता है, ऐसे मोड़ पर इसकी एंडिंग होती है कि आपके अंदर क्यूरियोसिटी हो जाएगी कि जानने के लिए कि आने वाले एपिसोड के अंदर क्या होने वाला है। मैंने कहा ना बहुत सारी चीजें मैंने नहीं बताई, केवल Kaiju का कॉन्सेप्ट नहीं है इसके अंदर, और भी कहानी इसके अंदर डाली गई है जो काफी अच्छी है। डिफरेंट डिफरेंट टाइप के आपको Kaiju देखने को मिलेंगे। फिर से मैं स्पॉइलर तो नहीं जा रहा हूँ ना, नहीं नहीं डिफरेंट टाइप वाले मैं नहीं बताने वाला। अब इसके बाद बात करते हैं इसके एनिमेशन की। देखो एनिमेशन मुझे काफी ज्यादा पसंद आया, बहुत बढ़िया एनिमेशन थी। इसके अंदर फाइटिंग सीक्वेंस जो इस एनिमेशन में दिखाए गए वो भी मुझे अच्छे लगे। ऐसा नहीं कि एकदम से बड़े बड़े हथियार ले आए और उससे ही सामने वाले Kaiju को मार दे, तो उसमें इतना इंटरेस्ट नहीं आता। जो इन्होंने कॉन्सेप्ट दिखाया, एक जो Kaiju इन्होंने स्टार्टिंग Kaiju के मतलब Jaeger, मैंने Jaeger बोलते हैं, Jaeger जो होता है कि उसके अंदर बड़े बड़े Jaeger आए वो सामने वाले Kaiju को मार दे, तो ये वाला कॉन्सेप्ट इन्होंने नहीं दिखाया। एक Jaeger रखा जो जैसे तैसे ये जो लोग हैं उसमें सर्वाइव करने की कोशिश कर रहे हैं। ओवरऑल इस एनिमेटेड मूवी की बात करूं तो आप इसको देख सकते हो, आप इसमें बिल्कुल भी बोर नहीं होगे। शुरू में आपको बस दो एपिसोड ही देखने की जरूरत है, फिर उसके बाद आप जैसे ही इसे कनेक्ट हो जाओगे, कब सातों के सातों खत्म हो गया एपिसोड आपको पता ही नहीं चलेगा। मेरे तरफ से इस एनिमेटेड सीरीज को मैं देना चाहूंगा 7.5 आउट ऑफ 10 स्टार। अगर किसी ने ये एनिमेटेड सीरीज देख ली please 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 comment करना कि आप लोगों को कैसी लगी। अगर नहीं देखी और आपको पसंद है बड़े बड़े टाइटन देखना, बड़े बड़े मॉन्स्टर देखना, अलग अलग टाइप के जो ये डायनासोर, डायनासोर तो मैं क्यों कह रहा हूँ, मतलब मॉन्स्टर ही समझो। अगर आपको ये सब चीज़ें देखनी पसंद है तो आप जाकर ये देख सकते हैं। और आपको Pacific Rim मूवी पसंद आई तो बेशक आपको ये वाली सीरीज बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो बस आज के लिए इतने रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।